ओके, तो आज का आपका टॉपिक है estimation of magnesium sulphate and calcium gluconate. दोनों के एस्टिमेशन अपन देखने वाले हैं सिर्फ पाँच मिनट में, ठीक है, क्योंकि इससे दो दो मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको पुराने लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो मैंने टेलीग्राम की लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके नोट्स डाउनलोड कर सकते हो।
तो देखो टॉपिक की इंपॉर्टेंस अपन देख लेते हैं कि estimation of magnesium sulphate और calcium gluconate कितने मार्क्स में एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखो ये ज़्यादातर दो मार्क्स में ही पूछा जाता है बस, कभी-कभी estimation of magnesium sulphate, कभी-कभी calcium gluconate, सिर्फ और सिर्फ दो मार्क्स में आपको कभी-कभी पूछा जाता है पाँच मार्क्स में एस्टिमेशन ऑफ बेरियम सल्फेट, ठीक है। वो बेरियम सल्फेट का अपन आने वाले लेक्चर में देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है वो। आज तो अपन ये दो ही देखने वाले हैं जो कि दो दो मार्क्स में पूछे जाते हैं, estimation of magnesium sulphate and calcium gluconate, ठीक है। तो बड़े सिंपल से हैं, चलो शुरू करते हैं। तो देखो सबसे पहले अपन देखने वाले हैं magnesium sulphate के लिए, ठीक है। Estimation of magnesium sulphate start करते हैं। तो देखो बड़ा सिंपल सा प्रोसीजर है, आपको कुछ नहीं करना, फिफ्टी एम एल वाटर लेना है, उसमें डाल देना है point three gram M G S O four magnesium sulphate, ठीक है। फिफ्टी एम एल पानी लिया, point three gram M G S O four डाला, उसमें ऐड करना है आपको ten M L strong N H four C L solution, strong ammonia solution या फिर आप बोल लो N H four C L solution आपको ऐड करना है। तो कुछ नहीं करा, फिफ्टी एम एल वाटर लिया, point three gram M G S O four लिया, उसमें ऐड किया ten M L of strong N H four C L solution, ठीक है। और यहाँ पे आपने पहले से ही इंडिकेटर डाल रखा है जिसका नाम है modern black tea second indicator, ठीक है। तो ये सब आपको करना है, इसको आप थ्योरी में लिखोगे कि आपको point three gram M G S O four लेना, फिफ्टी एम एल वाटर लेना, इंडिकेटर लेना है मॉडर्न ब्लैक टी सेकंड, दस M L N H four C L डालते जाना है। तो जैसे जैसे आप N H four C L डालते जाओगे, ठीक है, तो ये सी एल के ऊपर माइनस चार्ज, एम जी के ऊपर plus charge, M G C L निकलता जाएगा। तो ये सी एल के ऊपर माइनस चार्ज और एम जी के ऊपर plus charge, M G C L जो है निकलता जाएगा, ठीक है। तो एट द एंड क्या होगा, नाउ एट एंड पॉइंट क्या होगा, पहले कलर था इसका पिंक, अब इसका कलर हो जाएगा ब्लू। जैसे जैसे अपन ये ऐड करते जाएंगे करते जाएंगे, एंड पॉइंट पे क्या होगा, कलर जो है ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। शुरू में कलर था पिंक, अब हो जाएगा ब्लू। तो मुबारक हो, एंड पॉइंट आ गया। तो इतना सा आपको पूछा जाता है magnesium sulphate के एस्टिमेशन में, दो मार्क्स के लिए काफ़ी है। अब अपन देखने वाले हैं calcium gluconate का एस्टिमेशन। तो देखो सबसे पहले देखेंगे अपन calcium gluconate का फॉर्मूला, ठीक है। C A C six H eleven O seven का होल ट्वाइस, कैसे याद रखोगे, C A C six H eleven O seven का होल ट्वाइस और साथ में पानी है, ठीक है। अब देखते हैं अपन इसका प्रोसीजर। देखो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लेना है फिफ्टी एम एल वाटर।
उसमें आपको लेना है 0.5 ग्राम calcium gluconate, जिसका अपन को एस्टिमेशन करना है, पता लगाना है, ठीक है। तो 0.5 ग्राम calcium gluconate लिया 50 एम एल वाटर में और साथ में इंडिकेटर डाल दिया मॉडर्न ब्लैक टी, ठीक है। अब अपन को क्या ऐड करना है ऊपर से वो देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने नीचे, ये सब आपको क्लियर है। 50 एम एल पानी लिया, 0.5 ग्राम calcium gluconate, इंडिकेटर डाल लिया मॉडर्न ब्लैक टी। अब देखो add five M L of zero point zero five molar magnesium sulphate and ten M L of strong ammonia solution. क्या क्या ऐड कर रहा हूँ मैं, five M L of zero point zero five molar है ये, ठीक है, magnesium sulphate and ten M L of strong ammonia solution. जब मैं इसमें ऐड करूँगा तो देखो एट दी एंड होगा क्या, एट दी एंड क्या होने वाला है कि वाइन रेड कलर जो पहले था अब वो कलर चेंज हो जाएगा धीरे धीरे ब्लू में, ठीक है। इसको हम बोलेंगे एंड पॉइंट। तो इस तरह से आपको दो मार्क्स में लिखना है। सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले आप बताओगे calcium gluconate का फॉर्मूला, फिर आप बताओगे उसका प्रोसीजर कि आपको 50 एम एल पानी लेना है, उसमें इतना calcium gluconate लेना है, इंडिकेटर आपको कौन सा यूज़ करना है, फिर आप उसमें क्या ऐड करोगे, ठीक है, स्ट्रॉन्ग अमोनिया सॉल्यूशन भी ऐड करोगे। उसके बाद एट द एंड होने क्या वाला है, वाइन रेड कलर जो है वो चेंज होकर ब्लू होने वाला है। तो ये सब दो मार्क्स के लिए काफ़ी होता है, ठीक है। तो ये था आज का आपका lecture estimation of magnesium sulphate and calcium gluconate, ठीक है। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको और लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैंने टेलीग्राम की भी दे रखी है। और अगर फर्स्ट सेमेस्टर की एच ए पी वगैरह पढ़नी है, फार्मास्यूटिक्स वगैरह पढ़नी है, तो वहाँ सबकी प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में, इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। So thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.